यहाँ पे हम आपसे बात करते हैं तो ये क्वेश्चंस हम आपको वैसे सॉल्व करने के लिए ग्रुप में दे चुके हैं। तो जो लोग भी मेरे ग्रुप में जुड़े हुए हैं तो उनको ऑलरेडी मिल मिल गया होगा तो आप आंसर एक बार मैच कर लीजिए। और दूसरी बात, जो लोग नए हैं चैनल पर सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटी वाले बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। आपको टेस्ट पेपर मिलता है तो टेस्ट पेपर को बहुत ज़रूर सॉल्व कीजिए। दूसरी बात है कि आप टीचिंग aptitude की क्वेश्चन है, इसमें बिहार जी के है, बहुत सारी चीज़ें हैं आपको इस क्वेश्चन पेपर में। चलिए तो ये Bihar b. Ed entrance exam काफ़ी इंपॉर्टेंट ही क्वेश्चन थे। पहले टीचिंग aptitude के 15 क्वेश्चंस आएँगे, फिर आपके बिहार जी के आएँगे, फिर और आपको जीके के क्वेश्चंस आएँगे। तो अध्यापक के लिए सबसे पहली बात है कि अगर आप हमारे ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो मैं आपको कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन बता देती हूँ। Nine six nine three four one four eight nine four, ये हमारा व्हाट्सएप ग्रुप नंबर है। गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम पेटीएम और दूसरी बात है कि पेटीएम से आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ने के लिए टू सिक्सटी रुपीज़ आपको पे करने होते हैं। पर मंथ नहीं है, ये वन टाइम है और स्क्रीनशॉट हमें शेयर कर दीजिएगा। अगर आपको कॉलिंग करना है तो फाइव टू सेवन पी एम आप हमें कॉलिंग कर सकते हैं। दूसरी बात है कि आपको कोई इंपॉर्टेंट काम है तो ही कॉल कीजिए, वरना समय बहुत प्रीसियस होता है, फालतू का क्यों कॉल करना। तो ये सारी बातें हैं। आप मेरे ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो ये। और दूसरी बात है कि जैसे ही आप पेमेंट करते हैं तो चालाक बनने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी सब कुछ मेंशन होता है। इसलिए पहले आप पेमेंट कीजिएगा, स्क्रीनशॉट शेयर कीजिएगा, आपका पेमेंट मैच होगा डिटेल्स तो आपको ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा। और साथ साथ आपको ऑनलाइन टेस्ट वगैरह सब कुछ, जितने भी पीडीएफ है पहले वो सब कुछ आपको प्रोवाइड किए जाएँगे। तो अब आइए क्लास स्टार्ट करें। अध्यापक के लिए सबसे मूल्यवान क्या है बताइए। तो अध्यापक के लिए सबसे मूल्यवान है उसके छात्रों का विश्वास। जब तक आपको हम पे विश्वास नहीं होगा तो कोई फायदा नहीं है ना हमारे पढ़ाने का। अच्छा अध्यापक कौन होता है बताइए। अच्छा अध्यापक वही होता है जो अपने विद्यार्थियों पर सच्ची लगन रखता होगा, क्योंकि मुझे बिल्कुल विश्वास है कि अगर आप आज हंड्रेड नंबर ला रहे हैं तो बिल्कुल आप अपने सरकारी कॉलेज में जाने का रास्ता बना रहे हैं और आपको बहुत ही अच्छे से अच्छे कॉलेज में लगा आगे जाकर आप एक सक्सेसफुल टीचर बनेंगे। तो ये विश्वास होना चाहिए। शिक्षा के प्रचार प्रसार से क्या होता है बताइए। तो जाहिर सी बात है कि ये सभी है। शिक्षा के प्रचार प्रसार से लोकतंत्र मजबूत होता है, अंधविश्वास में कमी आती है, आर्थिक विकास दर बढ़ती है। और हमारे ग्रुप में कृपया कर वही लोग जुड़े जो पढ़ना चाहते हैं, सिंसियरली डेडिकेट होकर पढ़ना चाहते हैं, ताकि आप में जुनून हो कि हाँ हम इस वर्ष बीएड एंट्रेंस क्रैक करेंगे और अच्छे कॉलेज में एडमिशन लेंगे, सरकारी कॉलेज में जाना चाहते हैं तो बिल्कुल जुड़िए, आपका स्वागत है तहे दिल से, हम आपकी हर प्रकार से मदद करेंगे। लेकिन जो नहीं पढ़ना चाहते हैं तो आप बिल्कुल मत जुड़िए। मेरी बातें आपको कड़वी लगेगी, आज लगे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बाद में आपको मेरी बातें बहुत ही अच्छी लगेंगी। चलिए, आप स्कूल से बाहर अपने किसी छात्र से किस प्रकार का व्यवहार करेंगे?
तो स्कूल से वैसे तो आपको गंभीर की तरह ही बात करना चाहिए, बहुत ही गंभीर होकर मित्रों की तरह भी आप बात कर सकते हैं। शिक्षण क्या है बताइए। ज़्यादा फ्रेंडली अगर आप स्टूडेंट से होते हैं तो आपको फ्रेंड ही मानने लगता है, वैल्यू भी नहीं करता, ये भी याद रखिएगा। तो एक कौशल है जो आपकी स्किल डेवलप करता है। हर कोई को बहुत नॉलेज होता है बट हर कोई पढ़ा भी नहीं सकता। शिक्षा कब सार्थक होगी बताइए? तो शिक्षा जब वो तभी सार्थक होती है जब वो स्टूडेंट सेंट्रिक हो, यानी कि छात्र केंद्रित हो। नेक्स्ट हम चलते हैं, शिक्षण की समस्याओं का हल करने का दायित्व किसके पास है? तो शिक्षण की समस्याओं का हल करने का दायित्व शिक्षकों के पास है। शिक्षक की योग्यता और आचरण का सबसे अच्छा मूल्यांकन कब करते हैं? फटाफट बताइए। वेरी गुड, तो उनके शिष्य के पास है। नेक्स्ट है, देखिए आपका योग्यता, आपका एबिलिटी का सबसे अच्छा इवैल्यूएशन मेरी एबिलिटी का आप लोग ही कर सकते हो कि हम आपको कितने परसेंट समझा पाते हैं। आपके विचार में शिक्षा का उद्देश्य क्या होता है? तो शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए बालकों का सर्वांगीण विकास। पाठ्यक्रम के निर्माण में किस बात का मुख्य ध्यान रखना चाहिए? तो शिक्षा के उद्देश्यों को और छात्र के आवश्यकताओं और रुचियों को। एक प्रधानाचार्य को कैसा होना चाहिए बताइए? एक प्रधानाचार्य को कैसा होना चाहिए? तो जाहिर सी बात है कि उनको छात्रों के लिए प्रेरणादायक होना चाहिए, समानता का भाव रखने के लिए और कुशल प्रबंधक, सब कुछ होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपके अनुसार शिक्षण की योजना पद्धति कैसी होनी चाहिए बताइए? तो जाहिर सी बात है कि मैंने ऊपर में बताया है कि तो बालक केंद्रित यानी कि स्टूडेंट सेंट्रिक। एक अध्यापक का सबसे श्रेष्ठतम गुण कौन सा है? तो अध्यापक के प्रति पूर्ण समर्पण। अध्यापक का मुख्य रूप से किसके प्रति जवाबदेह होता है? आंसर वीडियो पॉज कीजिए और आंसर जरूर दीजिए, आप यहाँ भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो समाज तथा छात्रों के प्रति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रामीण अंचलों में बच्चे के स्कूल से भागने तथा पढ़ाई छोड़ने का कारण क्या होता है बताइए? तो स्कूल का नीरस वातावरण। चलिए अब यहाँ पे ये आपके पंद्रह क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन में टीचिंग aptitude में कितने नंबर आए? तो बिल्कुल आप बिल्कुल इस चीज को कीजिए, बताइए मुझे कि कितने नंबर आए, और ये नंबर अगर आप बताएंगे तो आप ही के लिए ज़्यादा बेनिफिट होगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दीजिए, भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले किसने किया था बताइए? भारत में सबसे पहले राष्ट्रीय आय का आकलन किसने किया था? That's good. तो आपने अगर आंसर दिया है तो दादा भाई नौरोजी आपका सही है। किस देश का आर्थिक विकास, किसी देश का आर्थिक विकास किस पर निर्भर है? तो प्राकृतिक संसाधन, बाजार का आकार और पूंजी निर्माण सब पर निर्भर है। डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ है? तो डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय जनेवा में है। मुद्रा आपूर्ति किसके द्वारा की जाती है?
तो आरबीआई के द्वारा की गई थी। आरबीआई की स्थापना कब होती है? नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। भारत का सबसे ऊँचा जलप्रपात कौन सा है? तो भारत का सबसे ऊँचा जलप्रपात है जोग प्रताप, जोग प्रपात है। जूट के उत्पादन में सबसे प्रचुर देश कौन सा है? तो जूट के उत्पादन में सबसे ये है पश्चिम बंगाल। निम्नलिखित में से कौन सा देश पाल्क स्ट्रेट से जुड़े हुए हैं? तो भारत और श्रीलंका जो कि पाक स्ट्रेट्स, पाल्क स्ट्रेट से जुड़े हुए हैं। किस राज्य को चावल का कटोरा भी कहा जाता है? ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है। तो आंध्र प्रदेश को चावल का कटोरा भी कहा जाता है। तो एक बार वैसे गूगल कर लीजिएगा कि ये चेंज भी है या नहीं, क्योंकि जहाँ तक मुझे पता है कि यूपी को भी कहा जाता था। एक बार वैसे गूगल कर लीजिएगा। पहली बार परमाणु बम कब फेंका गया? तो पहली बार परमाणु बम हिरोशिमा के नागासाकी पर फेंका गया था 1900 कितने में, ये आपको बताना है। तो ओजोन परत कहाँ पाई जाती है? तो ओजोन परत याद रखिएगा समताप मंडल में। जब हम क्लास लेंगे तो आपको ये पूरा डिस्क्रिप्शन के साथ बताएँगे। समताप मंडल में पाई जाती है। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले। डेसिबल शब्द का संबंध किससे है? ये क्वेश्चन आपका आएगा। तो डेसिबल का है ध्वनि से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो अंग महा महाजनपद की राजधानी चंपा थी। शांत घाटी किस राज्य में स्थित है? बताइए। तो शांत घाटी केरल में होता है। सुनामी का मुख्य कारण क्या है? तो सुनामी का कारण है समुद्र सतह पर भूकंप। तो अपना टेस्ट में कितने मार्क्स आए नीचे कमेंट में जरूर मेंशन कीजिएगा, क्योंकि आप लोग को ये क्वेश्चंस पेपर रात को ही मिल गया था। बिहार दिवस कब मनाई जाती है बताइए, क्योंकि ये बिहार से जीके है तो अब आपको हमें बिहार भी कंप्लीट आपको करवाना है। चलिए, तो बिहार दिवस आपको 22 मार्च को मनाई जाती है। कब मनाई जाती है? तो 22 मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार की राजधानी कहाँ है? सभी जानते हैं, इसको बताने की जरूरत नहीं, पटना है। कहीं और भी है तो वो भी बता दीजिए आप लोग। चलिए, बिहार का उच्च न्यायालय कहाँ है? तो बिहार का उच्च न्यायालय भी पटना में। हाईकोर्ट कहाँ पे है? तो पटना में। बिहार की राजकीय भाषा कौन सी है? तो बिहार की राजकीय भाषा हिंदी एवं उर्दू है। बिहार का राजकीय वृक्ष कौन सा है? तो बिहार का राजकीय वृक्ष है पीपल। बिहार का राजकीय पुष्प कौन सा है? शाम में आपकी सात बजे क्लास होगी जिसमें आपका होमवर्क सुना जाएगा। गेंदा है। बिहार का राजकीय पशु कौन सा है बताइए? तो बिहार का राजकीय पशु बैल है। बिहार का राजकीय पक्षी कौन सा है? तो राजकीय पक्षी गौरैया है। ये बताइए आप गौरैया दिवस कब मनाया जाता है? बिहार का प्रमंडल कौन सा है?
वेरी गुड, बिहार में नौ प्रमंडल है। बिहार का जिला कौन सा है? बिहार में एक्चुअली कितने जिले हैं ये बताइए। तो बिहार में मैं आपको बता दूं तो थर्टी एट जिले हैं। बिहार का अनुमंडल कितना है? तो बिहार में एक सौ एक अनुमंडल है। बिहार में विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है? तो बिहार में विश्वविद्यालयों की संख्या इक्कीस है। बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला पटना है। यहाँ पे आंसर है। बिहार में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? वेरी गुड, आपने आंसर दिया शेखपुरा, बहुत सही। बिहार में सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो बिहार में सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला है मुंगेर। I hope कि आपको ये क्वेश्चंस अच्छे लगे हों। बिहार से रिलेटेड है, जीके से रिलेटेड है और टीचिंग aptitude के, तो इन तीनों का मिश्रण है। आपका टेस्ट पेपर देखिए कितने नंबर आए और देखिए पढ़ाई से मत भागिए। और दूसरी बात है कि आप बिल्कुल आपके लिए अगर आपको लगता है कि बेनिफिट है तो बिल्कुल ग्रुप ज्वाइन कीजिए, क्योंकि देखिए वन थाउजेंड का फॉर्म भरोगे और जब रिजल्ट ही अच्छे नहीं आएंगे तो वो तो पैसे बर्बाद जाएंगे ना। उससे तो बेटर है कि आप क्या है कि एक तैयारी को अच्छी है अच्छी वाली दो, ताकि क्या है कि आपका एग्जाम में मार्क्स आपका ऑटोमेटिक इंक्रीज होगा, याद रखिएगा। और बाकी अगर आप पढ़ोगे ना तो अभी जो आप यहाँ पे हो जिगजैग मोड में, आप सीधे यहाँ जाओगे, आपको सेल्फ स्टडी में सब कुछ में मदद मिलेगा। Thank you for watching us. I hope कि आपको ये चैनल बहुत अच्छा लगता हो तो बिल्कुल चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, इतना तो कर ही सकते हो।